Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कीटोकोनाजोल ड्रग के बारे में और जानेंगे उसके डिटेल ये वीडियो लेक्चर में कि किस तरह से उसको यूज़ किया जाता है, उसके वर्किंग वगैरह क्या है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, उसके BASIC USE. तो डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी करेंगे हम कीटोकोनाजोल ड्रग की ये वीडियो लेक्चर में और जानेंगे ये मेडिसिन के बारे में डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, test series, video lecture PHARMAROCKS के मोबाइल ऐप के ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करें एंड्रॉयड एप्लीकेशन, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए कीटोकोनाजोल मेडिसिन के बारे में अच्छे से। तो कीटोकोनाजोल क्या है, तो वो एंटी फंगल मेडिकेशन उसको कही जाती है और बहुत सारे नंबर ऑफ फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। तो सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट कि कीटोकोनाजोल एंटी फंगल मेडिकेशन जो है वो कही जाती है। तो बहुत सारे जो अलग-अलग फंगल इन्फेक्शंस होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए हम कीटोकोनाजोल को यूज़ करते हैं। And it is an azole derivative कि जो हम उसकी केमिस्ट्री देखें तो एजोल डेरिवेटिव और imidazole ring containing anti fungal medication उसको कहा जाता है कि एंटी फंगल के कैटेगरी में वो आता है और उसके अंदर एजोल डेरिवेटिव उसको कहा जाता है और जो बेसिक फंक्शनल रिंग उसके अंदर जो प्रेजेंट है that is a imidazole. तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिन पॉइंट बन सकता है। And it is the first orally effective broad spectrum antifungal drug useful for both dermatophytosis and deep mycosis type of fungal infection. कि जो आगे हम नेक्स्ट स्लाइड में सीखेंगे कि जो अलग-अलग टाइप के फंगल इन्फेक्शन होते हैं वो सभी को ट्रीट करने के लिए फ्लूकोनाजोल की तरह ही ये कीटोकोनाजोल यूज़ किया जाता है। एंड फर्स्ट ओरली इफेक्टिव कहा जाता है उसको, first orally effective broad spectrum antifungal drug. तो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके लिए बन सकते हैं कि जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर में फ्लूकोनाजोल को सीखा था और फ्लूकोनाजोल भी अलग-अलग टाइप के फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ होता है, सेम लाइक that कीटोकोनाजोल भी एंटी फंगल मेडिकेशन है, एजोल डेरिवेटिव इमिडाजोल कंटेनिंग ये मेडिकेशन है। तो कीटोकोनाजोल के अलग-अलग डोजेस फॉर्म कौन से हैं वो आप सबसे पहले समझ लीजिए। तो कीटोकोनाजोल का टैबलेट डोजेस फॉर्म अवेलेबल है कि जिसकी स्ट्रेंथ देख सकते हैं 200 मिलीग्राम के, 200 मिलीग्राम का ये टैबलेट आता है। उसके बाद कीटोकोनाजोल के टॉपिकल CREAMS भी अवेलेबल है कि जिसकी स्ट्रेंथ रहती है 2% कि 2% वेट बाय वेट वाला ये क्रीम रहता है कीटोकोनाजोल का कि जो टॉपिकली अप्लाई किया जाता है अफेक्टेड पार्ट्स के ऊपर।
फिर उसका मेडिकेटेड SHAMPOO भी आता है कि ये देखो कीटोकोनाजोल SHAMPOO. तो इवन आप गूगल करोगे तो आपको बहुत सारे ऐसे टॉपिकल शैम्पूज़ के ब्रांड मिल जाएंगे कि जो कीटोकोनाजोल वाले मेडिकेटेड SHAMPOO के कैटेगराइज होते हैं और ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड होते हैं, कुछ नॉन प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड रहते हैं। कीटोकोनाजोल का SOAP भी अवेलेबल होता है कि जो स्किन डिसीज़ वाले पेशेंट हैं उनको ये SOAP प्रिस्क्राइब किया जाता है कि इससे वो अच्छे से बाथिंग करते हैं। इसके अलावा कीटोकोनाजोल का लोशन भी अवेलेबल होता है कि जैसे आप क्रीम अप्लाई करते हैं, बॉडी लोशन से अप्लाई करते हैं, उस तरह से कीटाकोनाजोल वाला लोशन भी अवेलेबल है मार्केट के अंदर। एंड कीटोकोनाजोल के लोशन की जो कुछ SHAMPOO के तौर पे भी यूज़ किया जाता है। तो ये है उसके अलग अलग मार्केटेड फॉर्मुलेशंस और डोजेस फॉर्म कह सकते हैं कि उसके लिक्विड डोजेस फॉर्म भी अवेलेबल है as well as semi solid type dosage form and also the solid dosage form के सॉलिड डोजेस फॉर्म में टैबलेट हो गई उसकी, एज वेल एज कीटोकोनाजोल का SOAP अवेलेबल है, क्रीम अवेलेबल है, shampoo, lotion and also a soap. तो ये हो गए उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म। अब समझते हैं उसके BASIC USE को अच्छे से। तो ये वाले जो छः यहाँ पे लिस्टेड किया हुआ है, ये छः उसके मेन BASIC USE है, तो सभी को आप अच्छे से पॉइंट वाइज समझिए। तो जो टीनिया टाइप के जो फंगल इन्फेक्शंस होते हैं कि ये वाला देखो कि ये जो इस टाइप के जो रिंग वॉर्म्स वगैरह होते हैं, तो ये जो कहा जाता है ये टीनिया है। तो उसको मैं यहाँ पे नंबर वन करता हूँ, तो जिससे आपको पता चलेगा कि ये टीनिया। उसके बाद क्यूटेनियस कैंडिडायसिस होते हैं कि जो आपके स्किन के क्यूटेनियस लेयर जो है उसको सबसे ज़्यादा हानि पहुंचाते हैं। तो ये देखो ये वाला ऐसे स्किन डिसीज होते हैं आपके स्किन के लेयर्स के ऊपर, ऐसे पैचेस डेवलप हो जाते हैं और वो स्पेशली क्यूटेनियस जो लेयर होता है स्किन का, वहाँ पे फंगस के कारण होने वाला इन्फेक्शन है। तो उसको मैं यहाँ पे नंबर दो लिखता हूँ। फिर दूसरा जो है पिटेरियासिस वेर्सिकोलर। तो ये वाला देखो कि ये जो लाइट पिगमेंटेशन जैसा हो जाता है स्किन का ये से, तो उसमें भी ये कीटोकोनाजोल जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो क्यूटेनियस कैंडिडायसिस नंबर दो और नंबर तीन ये वाला पिटेरियासिस वेर्सिकोलर। उसी तरह से जो बालों में हेयर्स के अंदर जो डैंड्रफ वगैरह होता है उसमें भी कीटोकोनाजोल काफ़ी इफेक्टिव है कि ये देखो ये जो डैंड्रफ्स वगैरह जो आप देख सकते हैं, और उसमें स्पेशली जो प्रॉब्लम होता है डैंड्रफ के साथ जो स्काल्प की जो स्किन है वहाँ पे भी फंगल इन्फेक्शन अंदर की ओर पहुँचता है। तो उसके कारण क्या होता है कि हेयर फॉल्स वगैरह होते हैं, ईचिंग होती है, तो बहुत सारे ऐसे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो उसके लिए जो मेडिकेटेड शैम्पूज़ वगैरह है वो यूज़ किए जाते हैं कि जिसके अंदर कीटोकोनाजोल रहता है, साथों साथ ऐसे जो SOAP आते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं कीटोकोनाजोल रिलेटेड। फिर सीबोरिक डर्मेटाइटिस इस टाइप का कि आपके चेहरे पे इस टाइप के ये डेवलप होते हैं कि ये जो आप देख रहे हैं नंबर पाँच की जिसको क्या जा, कहा जाता है सीबोरिक डर्मेटाइटिस, तो उसके अंदर भी ये इफेक्टिव है। एंड मोनिलियल वजाइनाइटिस की एक टाइप का वजाइनल इन्फेक्शन है, तो उसमें भी ये यूज़ किया जाता है। तो ये अलग अलग मेन उसके छः BASIC USE कह सकते हैं कीटोकोनाजोल के for the treatment of various disease कि कीटोकोनाजोल की ये जो छः मेन वजह इन्फेक्शन है, स्किन इन्फेक्शन और ये फंगस के कारण होने वाले स्किन इन्फेक्शन, इसके अंदर कीटोकोनाजोल प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो अब उसकी फार्माकोकाइनेटिक समझते हैं। तो फार्माकोकाइनेटिक मतलब कि मेडिकेशन किस तरह से आपकी बॉडी के अंदर अपना असर छोड़ती है। तो सबसे पहले समझो कीटोकोनाजोल के अंदर तो oral absorption of ketoconazole is facilitated by gastric acidity because it is more soluble at lower pH। कि हमारे जो स्टमक के अंदर जो एसिड प्रेजेंट होता है तो वो एसिड के पीएच के अंदर इसका सॉल्युबिलिटी अच्छा है, सॉल्युबिलिटी अच्छी होगी तो उसका एब्जॉर्प्शन भी अच्छा होगा। तो ओरल एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है कीटोकोनाजोल का because वो लोअर पीएच के ऊपर काफ़ी अच्छे से डिसॉल्व हो जाती है, सॉल्युबल हो जाती है। उसका हेपेटिक मेटाबॉलिज्म एक्सटेंसिव रहता है, मतलब कि जो आगे फिर उसका मेटाबॉलिज्म करवाता है हमारा ये लीवर। तो ये वाला जो आप लीवर देख रहे हैं, तो लीवर से जो उसका हेपेटिक मेटाबॉलिज्म होता है वो एक्सटेंसिव रहता है। तो metabolites of ketoconazole are excreted in urine and faeces, कि जो भी कीटोकोनाजोल मेटाबॉलिज्म के बाद बाकी रहता है वो उसका एक्सक्रिएशन हो जाता है यूरिन के थ्रू एंड फीसिस के थ्रू। कि जो आपका स्टूल होता है, स्टूल के साथ या फिर जो यूरिन पेशाब के साथ उसका एक्सक्रिएशन हो जाता है आपकी बॉडी में से बाहर। एंड एलिमिनेशन देखिए उसका, elimination of ketoconazole is dose dependent, कि उसका जो हाफ लाइफ है टी वन हाफ, मतलब कि उसको कहा जाता है हाफ लाइफ, तो उसकी जो हाफ लाइफ है वो रहती है one and half hour to six hour, कि छः घंटे से लेकर वन एंड हाफ आवर जितना उसका रहता है हाफ लाइफ। तो ये था उसका फार्माकोकाइनेटिक प्रोफाइल मेडिकेशन का। अब उसके डोजेस फॉर्म में समझे तो TABLETS, तो TABLETS जो है वो 200 सौ एम जी के स्ट्रेंथ में यूजुअली अवेलेबल है कीटोकोनाजोल के, एंड ओरल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए होते हैं बिकॉज जैसे आपने क्लोट्राइमाजोल का देखा तो क्लोट्राइमाजोल के वजाइनल TABLETS थे, बट यहाँ पे ये TABLETS को ओरली पेशेंट जो है वो यूज़ करता है कि ओरल डायरेक्टली TABLETS जो है वो स्वेलो करेंगे।
The recommended starting dose of the ketoconazole tablet is single daily administration of 200 mg one tablet. तो प्रिस्क्रिप्शन में क्या रहेगा, किस तरह से वन ज़ीरो ज़ीरो ऐसा हो सकता है, या फिर ओडी वंस अ डे, कि दिन में एक ही टैबलेट लेनी है और उसका डोजेस रहेगा 200 मिलीग्राम, कि 200 मिलीग्राम की एक ही टैबलेट पेशेंट अच्छे से लेता है और एक ही टैबलेट यहाँ पे इनफ रहती है। बट समझो कि किसी को एक टैबलेट से फ़र्क नहीं पड़ता, कि वन टैबलेट से फ़र्क नहीं पड़ता, तो उसको दिन में दो टैबलेट भी दे सकते हैं। Tablets are also be increase to 400 M G once a daily. कि अगर ये थेरापी काम नहीं कर रही है तो उस केसेस के अंदर आप दो TABLETS भी पेशेंट को जो है वो दे सकते हैं दिन में। तो इस तरह से आप डोजेस उनका इंक्रीज़ करवा सकते हैं, बट मैक्सिमम 400 एम जी, उससे ज़्यादा डोज इंक्रीज़ करने से साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं, तो ये खास ध्यान रखना है। एंड छोटे बच्चों के लिए उसका हम डोजेस देखें तो children over the two years of age, दो साल से कम को तो ये देना ही नहीं है, बट दो साल से ऊपर की एज के जो चिल्ड्रंस है उनके लिए डेली डोज रहता है 3.3 से लेकर 6.6 मिलीग्राम पर केजी। अगर समझो कि बच्चे का वेट है 20 किलोग्राम और समझो कि हम कंसिडर करते हैं उसके लिए फोर एम जी जितना डोज, तो वो बच्चे को आप देंगे 20 into four is equal to hundred milligram जितना डोज। तो ये खास है कि बच्चे के वेट के अकॉर्डिंग टू कि आप 3.3 या 6.6 से बीच में सेंटर पॉइंट चलो लेकर चार मिलीग्राम कंसिडर करते हैं और बच्चे का वेट है 20 किलोग्राम, तो उसके लिए 80 एम जी जितना जो डोजेस है वो सफिशिएंट रहता है to treat the fungal infection. फिर बात करें उसके SHAMPOO की, तो shampoo is a medicated shampoo और design to treat the fungal infection affecting the scalp. कि जो आपका स्काल्प का रीजन है तो वहाँ पे जो फंगल इन्फेक्शन होता है उसको ट्रीट करने के लिए कीटोकोनाजोल का मेडिकेटेड SHAMPOO जो है वो यूज़ किया जाता है। And you can use it in the conditions like stubborn dandruff, psoriasis, की जो सोराइसिस जैसी कंडीशन होती है स्काल्प के अंदर, एज वेल एज जो डेंड्रफ का कंडीशन है और वो डेंड्रफ समझे कि और ज़्यादा ख़राब हुआ है और काफ़ी ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन आपके स्काल्प में के अंदर फैला है, तो उस वक्त कीटोकोनाजोल का मेडिकेटेड SHAMPOO जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये देखो आर एक्स लिखा हुआ है, मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन के बेसिस के ऊपर आप उसको परचेस कर सकते हैं। एज वेल एज ये ओवर द काउंटर ओटीसी भी मिल जाता है।
So shampoo containing ketoconazole are available both over the counter and by prescription from your doctor. कि आपके जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स है वो आपको सजेशंस देंगे to use this type of medicated shampoo in case of the fungal infections in a scalp. अब बात आती है आगे उसके क्रीम की। तो क्रीम जो होती है वो आप समझो कि TABLETS वगैरह तो लेते हैं, बट समझो कि टैबलेट से उतना आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा, तो डायरेक्टली आप ये जो CREAMS होते हैं वो अफेक्टेड पार्ट के ऊपर अप्लाई करते हैं। जैसे ये क्रीम है तो ये क्रीम को आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं आपके जो रिंग वॉर्म्स वगैरह होते हैं वहाँ पे, कि जैसे टीनिया कॉर्पोरिस, टीनिया क्यू क्रूर्स क्रूरिस जो हम कहते हैं, टीनिया पैडिस वगैरह कहते हैं, तो टीनिया इन्फेक्शंस जो ऐसे होते हैं उसमें डायरेक्टली आप क्रीम ये अप्लाई कर सकते हैं। एज वेल एज ये क्यूटेनियस कैंडिडायसिस जो होते हैं लोगों को, उसमें भी आप उसको दे सकते हैं। फिर सीबोरिक डर्मेटाइटिस के अंदर भी पेशेंट जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो अलग अलग फंगल इन्फेक्शंस होते हैं स्किन के ऊपर, वेसिकुलर में भी आप उसको अप्लाई कर सकते हैं डायरेक्टली आपके स्किन के लेयर्स ऊपर। तो टॉपिकली ये क्रीम इफेक्टिव रहती है और इसको ब्रॉड स्पेक्ट्रम कहा जाता है। बहुत सारे अलग अलग फंगल इन्फेक्शंस के अंदर कीटोकोनाजोल का ये टॉपिकल क्रीम जो है वो लगाया जाता है। तो ये हो गए उसके क्रीम। अब समझ लेते हैं उसके मैकेनिज्म। तो मैकेनिज्म सिंपल है कि जैसे कीटोकोनाजोल और फ्लूकोनाजोल काम करता है, क्लोट्राइमाजोल काम करता है, उसी तरह से कीटोकोनाजोल जो एजोल है, इमिडाजोल कंटेनिंग एंटीफंगल ड्रग, तो उसका भी सेम काम है कि जो लैनोस्टेरॉल फोर्टीन अल्फा डीमिथाइलेज है उसकी एक्टिविटी को करता है इनहिबिट। अब ये इनहिबिट होगा तो आगे जाके अर्गोस्टेरॉल का जो प्रोडक्शन जो है वो इनहिबिट हो जाएगा। तो आप प्रॉपर प्रोसेस समझिए कि ये वाला आप फंगल सेल देख रहे हैं, फंगल सेल के आसपास होती है उसकी सेल मेम्ब्रेन की। ये जो मैं येलो कलर कर रहा हूँ वो आप पूरा पोर्शन देखोगे तो ये है फंगल की सेल मेम्ब्रेन। अब ये सेल मेम्ब्रेन को डेवलप करनी है तो ज़रूरत पड़ेगी अर्गोस्टेरॉल की। अर्गोस्टेरॉल डेवलप करना है तो ज़रूरत पड़ेगा लैनोस्टेरॉल की। लैनोस्टेरॉल कैसे बनता है तो स्क्विलिन में से बनता है। तो चलो स्क्विलिन में से तो लैनोस्टेरॉल ये बन गया और उसके अंदर हेल्प किया ये स्क्विनोलिन, स्क्विनेलिन इपोक्सीडेज एंजाइम ने, और लैनोस्टेरॉल बन गए। और लैनोस्टेरॉल में से लैनोस्टेरॉल फोर्टीन अल्फा डीमिथाइलेज को यूज़ करके तैयार होता है अर्गोस्टेरॉल। बट यहाँ पे मैकेनिज्म क्या है कि आपके ये जो एजोल्स मेडिकेशन से वो क्या करते हैं, ये लैनोस्टेरॉल फोर्टीन अल्फा डीमिथाइलेज की जो एक्टिविटी है उसको कर देते हैं इनहिबिट।
कि जिसके कारण क्या होगा कि इनहिबिशन इन अर्गोस्टेरॉल सिंथेसिस, अगर ये नहीं होगा, ये पूरा प्रोसेस अटक जाएगा तो अर्गोस्टेरॉल नहीं बनेगा, अर्गोस्टेरॉल नहीं होगा तो ये फंगल सेल मेम्ब्रेन डेवलप नहीं होगी। अगर समझो कि ये सेल मेम्ब्रेन पूरी डैमेज हो जाती है तो ये फंगल सेल क्या होगा जाएगा, उसका सेल डेथ हो जाएगी, कि बिना वो मेम्ब्रेन के सेल जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा और जिसके कारण वो फंगल सेल की डेथ हो जाएगी। और ये मेडिकेशंस काम करते हैं एज अ फंगीसीडल हम कह सकते हैं, क्योंकि वो फंगल को क्या कर देते हैं, कम्प्लीटली किल करते हैं। डेथ होना मतलब कि ये मेडिकेशन ने ये फंगल सेल को कम्प्लीटली किल कर दिया, जिसके कारण उसकी जो इफेक्ट बनती है that is a fungicidal action. काफ़ी सिंपल मैकेनिज्म है, जस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि लैनोस्टेरॉल से अर्गोस्टेरॉल के लिए जो ये लैनोस्टेरॉल फोर्टीन अल्फा डीमिथाइलेज एंजाइम है उसकी ज़रूरत है, और ये मेडिकेशंस डायरेक्टली ये एंजाइम को इनहिबिट कर देती है, जिसके कारण आगे जाके अर्गोस्टेरॉल का फॉर्मेशन नहीं होगा। और अर्गोस्टेरॉल का इंपॉर्टेंस इतना है कि फंगस सेल को उसकी ज़रूरत पड़ती है अपनी cell wall as well as cell membrane को प्रॉपर अच्छे से डेवलप करने के लिए। अगर अर्गोस्टेरॉल ही नहीं बनता तो फंगल सेल मेम्ब्रेन नहीं बनेगा, फंगल सेल मेम्ब्रेन नहीं बनेगा तो फंगल सेल अपना सर्वाइव नहीं कर पाएगा और जिसके कारण उसकी डेथ हो जाती है, किल हो जाते हैं, और ये मेडिकेशंस अपनी फंगिसीडल एक्शन वहाँ पे छोड़ते हैं। बट मेन इंपॉर्टेंट अब जानना जरूरी है कि कीटोकोनाजोल के बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स है, वो आप समझिए कि जो सबसे पहली जो उसकी फेमस साइड इफ़ेक्ट है that is a gynaecomastia. अब गायनेकोमास्टिया में क्या होता है वो समझिए कि बाजू के डायग्राम में जो गायनेकोमास्टिया रिलेटेड दिखा है कि ग्रेड्स ऑफ गायनेकोमास्टिया, उसका मतलब ये होगा कि जैसे जैसे ये उसके ग्रेड्स बढ़ते जाते हैं तो मेल के अंदर जो ब्रेस्ट टिश्यूज होती है उनका डेवलपमेंट होना स्टार्ट होता है। कि यूजुअली हमें पता है कि ब्रेस्ट के, ब्रेस्ट की जो टिश्यूज होती है उनका डेवलपमेंट ज़्यादा होता है फीमेल्स के अंदर, बट वही डेवलपमेंट समझे कि मेल के अंदर होता है तो वो कंडीशन को कहा जाता है गायनेकोमास्टिया। तो कीटोकोनाजोल की यह काफ़ी फेमस साइड इफेक्ट है कि समझो कि मेल पेशेंट्स उसको एक्सेसिव यूज़ कर लेते हैं तो आगे जाके उनके अंदर ये गायनेकोमास्टिया वाली साइड इफेक्ट जो है वो प्रोड्यूस होती है कि जिसके कारण जो उनके ब्रेस्ट टिश्यूज़ का डेवलपमेंट ज़्यादा होता है उनके अंदर। फिर मेटाबॉलिज्म एंड न्यूट्रिशंस डिसऑर्डर्स देखे साइड इफेक्ट के तौर पे तो अल्कोहल इंटॉलरेंस होता है, एनोरेक्सिया होता है, मतलब कि कई बार भूख कम लगना, एनोरेक्सिया, लॉस ऑफ एपेटाइट जो हम कहते हैं, कुछ केसेस में इंक्रीज करवाता है एपेटाइट, कुछ केसेस में एनोरेक्सिया करवाता है, हाइपरलिपिडेमिया होता है, साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स होते हैं जैसे कि इंसोम्निया कि जो नींद ना आना, नर्वसनेस वगैरह होना, कुछ केसेस में एनोरेक्सिया तो कुछ केसेस के अंदर एपेटाइट बढ़ जाना।
As well as nervous system related disorders हम देखें तो हेडेक होता है पर्सन को, डिजीनेस, पैरेस्थेसिया होता है, सोमनोलेंस जैसा होता है, फोटोफोबिया होती है आई डिसऑर्डर्स के तौर पे, कि जैसे लाइट को देख के पेशेंट जो है वो काफ़ी अनकंफर्टेबल फील करता है कि ये वाला देखो कि जो लाइट्स वगैरह है उसको देख के काफ़ी अनकंफर्टेबल फील करते हैं, तो ये साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होते हैं ड्यू टू द कीटोकोनाजोल. फिर बात करें दूसरे साइड इफ़ेक्ट की तो ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन हो सकता है as a vascular disorders, epistaxis मतलब कि हेमरेज कंडीशन की जो आपकी नज़ल कैविटी है, रेस्पिरेटरी ट्रैक है अपर, तो वहाँ पे ब्लीडिंग होना कि जैसे नज़ल का जो एरिया है, नज़ल कैविटीज वगैरह है, थोरासिक कैविटी है, तो वहाँ पे क्या होता है कि जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक या फिर जो थोरासिक कैविटी हम कहते हैं नज़ल कैविटी, तो वहाँ के जो ब्लड वेसल्स ब्रेक होना और उसके कारण जो हेमरेजिक कंडीशन प्रोड्यूस होती है वो साइड इफेक्ट्स हो सकती है कीटोकोनाजोल के कारण। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसऑर्डर्स की जीआई ट्रैक रिलेटेड तो नंबर ऑफ साइड इफेक्ट्स होते हैं, जैसे कि आपको पता है कि वॉमिटिंग हो सकती है, diarrhoea, nausea, constipation, abdominal pain, abdominal pain in upper portion, dry mouth हो सकता है, डिस्गुसिया हो सकता है, डिस्पेप्सिया हो सकता है, फ्लैटुलेंस, टंग डिस्कलरेशन, तो ये सभी साइड इफेक्ट्स डेवलप होते हैं। As well as hepato biliary disorders जैसे कि हिपेटाइटिस हो सकता है, जॉन्डिस, हेपेटिक फंक्शन एबनॉर्मल। तो नंबर ऑफ साइड इफेक्ट्स हम यहाँ पे कह सकते हैं कि कीटोकोनाजोल का एक्सेसिव यूज़ होता है। प्रेगनेंसी के अंदर बात करें तो उसके जो बहुत सारे जो हमने अभी साइड इफ़ेक्ट्स देखे उसके कारण उसको कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट के अंदर रखा गया कि प्रेगनेंसी के अंदर समझे कि यूज़ ना करें तो वो सबसे बेटर रहेगा, because जो प्रीवियस दो स्लाइड में हमने जो साइड इफ़ेक्ट्स देखी वो सभी साइड इफ़ेक्ट्स समझो कि प्रेगनेंसी के दौरान होती है, अगर आप लेते हैं तो काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस आपको हो सकते हैं, तो यूजुअली उसको अवॉइड किया जाता है कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट में। फिर एनिमल स्टडीज़ के अंदर भी देखा गया है कि कीटोकोनाजोल के कारण टेराटोजेनिसिटी एंड एम्ब्रियोटॉक्सिसिटी देखने को मिली है एनिमल्स के अंदर। तो ये एक बहुत बड़ा ऐसा पॉइंट है कि जिसके कारण आप जो है वो कीटोकोनाजोल को ह्यूमंस के अंदर भी अवॉइड कर सकते हैं। So there are no control data in human pregnancy. Limited data indicate no adverse effect of this topical drug on pregnancy और फीटल नियोनेटल हेल्थ। मतलब कि जो फीटस होता है उसके ऊपर तो ये अफेक्ट नहीं करता, बट उसके जो दूसरे साइड इफ़ेक्ट्स हैं कि जो हमने प्रीवियस दो स्लाइड में देखे, जो नंबर ऑफ साइड इफ़ेक्ट्स जो दूसरे होते हैं उसके कारण प्रेगनेंसी के दौरान उसको हम अवॉइड करवाते हैं। और साथों साथ एनिमल स्टडी में भी देखा गया कि टेराटोजेनिसिटी देखने को मिलती है, एम्ब्रियोटॉक्सिसिटी। तो मेन कॉन्सेप्ट ये कि prevention is better than cure, कि पहले से ही हम उसको अवॉइड कर दे तो आगे जाके कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो, तो प्रेगनेंसी के दौरान उसको अवॉइड करें।
कॉन्ट्राइंडिकेशंस हम देखें तो decrease the function of adrenal gland. ये मेडिकेशन क्या करती है, एड्रीनल ग्लैंड्स को और जो है अफेक्ट करती है, और ऑलरेडी जिनकी एड्रीनल ग्लैंड डैमेज है तो वो लोग उसको यूज़ ना करें। तो कॉन्ट्राइंडिकेशंस का मतलब मतलब कि do not use, do not use, use मत करें। कब ना करें तो पहला कंडीशन जो अभी हमने देखा कि एड्रीनल ग्लैंड आपकी समझो कि एबनॉर्मल है ऑलरेडी, ऑलरेडी उसका फंक्शन अच्छे से नहीं हो रहा तो उसको यूज़ ना करें आप। दूसरा कि torsade de pointes a type of abnormal heart rhythm, कि ये वाला जो आप नीचे वाला जो ईसीजी देख रहे हैं this one, तो ये वाले ईसीजी में आप देखो इरेगुलर आपको देखने को मिलेगी पैटर्न कि ये नॉर्मल ईसीजी है, ये वाला नॉर्मल ईसीजी, कि जब कोई पर्सन हेल्दी होता है तो नॉर्मल ऐसा ईसीजी डेवलप होता है, बट एबनॉर्मल जब हार्ट रिदम होते हैं तो ये नीचे वाला कोई बार काफ़ी शॉर्ट, कोई बार लॉन्ग, फिर शॉर्ट, ऐसे इरेगुलर या फिर एबनॉर्मल हार्ट रिदम्स डेवलप होते हैं जिसको टॉर्सेड डी पॉइंट्स कहा जाता है। तो ऐसे लोगों को ये यूज़ ना करना चाहिए because ये मेडिकेशन आपके हार्ट बीट्स वगैरह और ज़्यादा इरेगुलर करवा सकती है। Prolong QT interval on EKG, तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो होता है उसमें आप देखो ये वाला इंटरवल होता है क्यूटी, ये क्यू से लेकर ये टी वाला जो पूरा एक इंटरवल बनता है उसको प्रोलॉन्ग करवा सकता है। कि ये देखो यहाँ पे कि ये वाले ईसीजी के अंदर आप देख सकते हैं कि जो क्यूटी का जो इंटरवल है कि यहाँ पे ये पॉइंट में लिखता हूँ पी, ये वाला हो गया क्यू, ये आर, एस और ये वाला टी, तो क्यू से टी का जो इंटरवल है वो एनहांस करवा सकता है। तो जिसके कारण जो है आपको ये अवॉइड करनी चाहिए कि जिसको ऑलरेडी हार्ट रिलेटेड जो पेशेंट्स है वो यूज़ ना करें। Abnormal EKG with QT changes from birth, कि क्यूटी के जो चेंजेस होते हैं एबनॉर्मल ईसीजी वाले जो पेशेंट है या फिर एबनॉर्मल इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के पेशेंट है। फिर स्टमक एसिड आपके अंदर कम है because हमने देखा कि ये मेडिकेशन की जो सॉल्युबिलिटी है वो एसिडिक पीएच में अच्छी होती है, तो आपका स्टमक एसिड कम है तो ये लेने से क्या होगा कि आपकी मेडिसिन अच्छे से डिजोल्व नहीं होगी because कीटोकोनाजोल का हमने देखा कि एसिडिक पीएच के ऊपर, एसिडिक पीएच में जो है उसकी सॉल्युबिलिटी है। तो ये पॉइंट यहाँ पे अफेक्ट करता है कि एसिडिक पीएच पे सॉल्युबल होती है ये मेडिकेशन, ऑलरेडी स्टमक एसिड कम है तो वहाँ पे एसिड कम होने के कारण आपका ये मेडिकेशन अच्छे से डिजोल्व नहीं होगा, सॉल्युबल नहीं होगा, और सॉल्युबल नहीं होगा ताकि उसका अच्छे से अब्जॉर्प्शन नहीं होगा। Damage to liver and cause the inflammation, तो ये मेडिकेशन जिनके लीवर ख़राब है ऑलरेडी उनको यूज़ ना करने चाहिए, लीवर इन्फ्लामेशन है, because हमने उसके साइड इफ़ेक्ट देखे तो हिपेटिक फेलियर करा सकता है, हिपेटाइटिस करवा सकता है और ऑलरेडी लीवर प्रॉब्लम है तो कीटोकोनाजोल प्रिस्क्राइब नहीं करनी चाहिए। एबनॉर्मल लीवर फंक्शन टेस्ट है उनको भी ये मेडिकेशंस नहीं देने चाहिए। तो ये है उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस। तो ये लेक्चर को पूरा अटेंड करके यहाँ तक आपने ये समझा होगा कि उसके बेनिफिट्स तो है कि अलग अलग स्किन इन्फेक्शंस में यूज़ किया जाता है, बट सामने उसके साइड इफ़ेक्ट्स इतने ज़्यादा है कि बेनिफिट समझो कि हम ट्वेंटी परसेंट चलो कंसिडर करते हैं तो ट्वेंटी परसेंट बेनिफिट्स के लिए आपको एटी परसेंट जितने साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो सामने आपके डेवलप होते हैं। तो ज़रूरी है कि ये मेडिकेशन के कोई अल्टरनेटिव ऑप्शंस हम सोचें कि जिससे साइड इफ़ेक्ट्स कम हो और सेम इफ़ेक्ट मिले। तो जैसे आपने प्रीवियस लेक्चर देखा होगा PHARMAROCKS का फ्लूकोनाजोल के ऊपर, तो उसमें भी हमने एक पॉइंट डिस्कस किया था कि ये एक सेफ अल्टरनेटिव है फॉर कीटोकोनाजोल के। कीटोकोनाजोल के सामने कोई सेफ अल्टरनेटिव मेडिकेशन है तो that is fluconazole और साथों साथ ये इट्राकोनाजोल कि फ्लूकोनाजोल एंड इट्राकोनाजोल कीटोकोनाजोल के कंपेयर में सेफर है because fluconazole is an attractive alternative to ketoconazole and is a better tolerated and is found to be less toxic. कि आप फ्लूकोनाजोल वाला लेक्चर देखना PHARMAROCKS का खास, कि उसमें आप देखोगे तो उसके बहुत कम साइड इफेक्ट्स है और टॉक्सिसिटी भी बहुत कम है कंपेयर टू the कीटोकोनाजोल की, जिसके कारण उसको एक सेफ अल्टरनेटिव माना जाता है, बेस्ट अल्टरनेटिव। कि जब तक आप फ्लूकोनाजोल से ट्रीटमेंट हो जाती है तो कीटोकोनाजोल को प्रिस्क्राइब करने की ज़रूरत नहीं है। सेम लाइक that itraconazole और फ्लूकोनाजोल दोनों से हो रहा है तो आपको कीटोकोनाजोल देने की ज़रूरत नहीं है। तो itraconazole is also a another option for ketoconazole, both have a less side effects than ketoconazole. Ketoconazole के कंपेयर में इट्राकोनाजोल एंड फ्लूकोनाजोल के साइड इफेक्ट बहुत ही कम है। एज वेल एज जो हम क्लोट्राइमाजोल देखते हैं तो वो भी आप देख सकते हैं in safe alternative to the ketoconazole. तब एक पॉइंट खास डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो मेडिकेशंस आपने देखे इन सभी के डायग्राम्स, तो आपने एक नोटिस किया होगा कि ये रेड लाइन, कि ये वाली जो साइड में रेड लाइन जो आप देख रहे हैं तो उससे आपको पता चलेगा कि ये देखो यहाँ पे भी ये रेड लाइन है, इसके ऊपर भी ये रेड लाइन है। तो ये लाल लकीर को ज़रूर देखना चाहिए क्योंकि जिन दवाइयों पर की पत्ती पर लाल लकीर होती है उन्हें डॉक्टर की सलाह के बिना कभी नहीं लेना चाहिए, because ये एंटी फंगल है और साथ ही साथ ऐसे एंटीबायोटिक्स मेडिकेशंस भी हम कह सकते हैं, क्योंकि ये भी अलग अलग टाइप के जो माइक्रोब्स होते हैं कि जैसे बैक्टीरिया होते हैं, उसी तरह से वायरस होते हैं, फंगाइस वगैरह है, पैरासाइट्स है, वो सभी क्या है एक टाइप के माइक्रोबियल्स है कि पैरासाइट्स है, अमीबा वगैरह है, और ये सभी माइक्रोब्स को किल करने वाले जो मेडिकेशंस जो हम कहते हैं एंटी माइक्रोबियल मेडिकेशंस, तो एंटी माइक्रोबियल या फिर antibiotics, anti fungal, antiviral, antibacterial सभी को डॉक्टर की सलाह के साथ ही लेना चाहिए। आपके जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल है तो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के बेसिस पर ही उसको यूज़ करें, बिकॉज ये जो लाल लकीर है उसका मतलब है कि डेंजर, खतरा, कि अगर आपको पता नहीं है और आप गलती से ले लेते हैं तो बहुत सारे सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स आपको हो सकते हैं आपकी बॉडी के ऊपर। तो ये गलती कभी भी ना करें, प्रॉपर जो है आप प्रिस्क्रिप्शन के बेस के ऊपर ही उसको यूज़ करें। प्रॉपर जो आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर से आपके PHARMACIST है उनकी एक अच्छे से एडवाइस ले, उनके बाद ही उनको यूज़ करें। तो ये था हमारा special lecture about the anti fungal drug ketoconazole. PharmaRocks के ऐसे ही लेक्चर्स और उसके पीपीटी पीडीएफ्स आप PHARMAROCKS के ऐप ऊपर एक्सेस करिए कि Android app as well as iPhone app store में भी आप एक्सेस कर सकेंगे। Thank you for watching. ज़रूर से लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, video lecture PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं तो डाउनलोड कर सकते हैं PHARMAROCKS का Android application Google Play Store पर से। अगर आपके पास आईफोन है तो उसको ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें। दोनों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे। So good luck and all the best.